हलो दोस्तों मैं हुशी उली और आप सब का स्वागत है मेरी किचन में आज हम बनाएंगे घर पर कस्टर्ड पाउडर एगलेस कस्टर्ड पाउडर बहुत ही एजी रेसिपी है और बिल्कुल जटपट बन जाता है चलिए फिर जटपट रेसिपी देख लेते हैं यहाँ पर मैंने लिया है एक कप चीनी किसी भी कप से किसी भी कटूरी से आप लीजिए और जिससे आप नाप रहे उसका आधा भी नाप आपको पता होना चाहिए तो यहाँ पर मैंने एक कप चीनी ली है एक मिकसर जार चाहिए मैंने ये बड़ा वाला मिक्सर जार लिया है क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी सी ज्यादा होने वाली है तो एक कप चीनी मैंने डाल दी है और इसको हमें पीश लेना है चलिए पीश कर बिल्कुल बारिक पाउडर बना कर लाते हैं देखे दोस्तों मैंने बिल्कुल बारिक सा पाउडर बना कर लाया है बिल्कुल महीन है तो अभी हमें इसके साथ एड़ करना है कौन फ्लावर तो एक कप मैंने चीनी ली थी और उसके साथ हमें आधा कप कौन फ्लावर चाहिए या देखिये दोस्तों आधा कप माने ऐसा देखे और इसके साथ साथ हमें चाहिए पाऊडर मिल्क यहां पर पाऊडर मिल्क हमें यह किशाई हमें दो पिन दो नेखे निफ हाफ कप कॉन फ्लावर और half कप मिल्क पौॉडर थोड़ा सा फूड कलर लेंगे और फूट कलर यह है लेमन येलो फूट कलर जो कास्टर पॉडर का कलर होता है वो ही और वैनिला एशन्स डालेंगे लगभग आधा टीस्पून जितना वैनिला एशन्स डाल देंगे तो देखिए दोस्तों मैंने हाफ टीस्पून जितना वैनिला एशन्स डाल दिया है अभी डखन लागा कर इसको मेक्स करके लाते हैं और मैंने मिक्स कर लिया है आप देख सकते हैं और हमारा कस्टर्ड पाडर बिल्कुल रेडी है इससे आप कोई भी डेजर्ड बनाएए कोई भी जैसे की फूट कस्टर्ड कोई आइस क्रीम बनाएए कुछ भी बनाएए और इससे तो आप चाहे तो केक करीम भी बना सकते हैं एक बॉल में डाल लेते हैं और अभी हमें कैसे इसको स्टोर करना है एक कंटेनर लेंगे एक कोई भी डबा यह टाइट हो तो अच्छा है ना हो तो फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो यहां पर आपने जो जो चीजे डाला है वो उसका जो वैलिटी है मतलब उसका जो एक इस पारी डेट है वो देख लीजिए तो जितने दीनों का है उतने दीन तक आप इस पाउडर को चला सकते हैं स्टोर करकर रख सकते हैं और इसको फ्रीज में रखने की कोई जूरत नहीं है बाहरी रखिए और यूज करते रहिए